ओ, शुभ बुधवार की कथा मैं सुनाऊं विगनेश्वर गणपती को मनाऊं रध में पूजन करे है जहान सकल लोक का करे रिकल्यान ओ, शिव ने दिया वर्दान है न्यारा प्रत में पूजन होगा तुम्हारा सरे जारे वंदन नित गुणे गान जणपती देवा सुख काधा ओ, देव रिशी सब संत मनाते श्री चरणों में शिश नवाते रंबो दर के जग में है शान लेलु सदा गड़ पती काना ओ, ब्रम्हा विश्णूं करते हैं पूजन प्रत में करते सब अभिनंदन तेसा पावनेन का नाम गड़ पती जीकरी पूरण काम ओ, गज मुखनायक सुन्ड विशाला देव का ऐसा रूप निराला मंगल का अरी शिव संतान जिन से बनते बिगडे का ओ, मुसे की करते असवारी शोभा जिसकी लागे न्यारी अश्ट विनायक भी है नाम विखनों को हर नाइन काका ओ, रिधी सिधी संग विराजे पटरानी दो चवर ढुलावे वित्या गोठी का देवेदान विश्व विनायक है गोडवान ओ, देव आज्या से काज सवलते विखन पड़े ना सहज ही बनते मत्पा मेरे देव माहान संत मुनी सब करते बखान ओ, के सर तिलक है सोहे माथे मोदक का तुम्हें भोग लगाते देती शुख फल सुख का धां गज्यनायक का ये ही कां ओ, एक दिवस की बात सुनाओं ओ, एक दिवस की बात सुनाओं सुझलू पूरा भक्तों बखान विश्व बिनायक कैसे महान ओ, बचपन में करते शैतानी मुनियों के संग करते मन मानी मुनी सूचते क्या हो निदान क्यों कर हो गए ये शैतान ओ, वेद व्यास जी रिशी तब सोचे शैतानी का हल वो ढूंडे मिले गया उन्हे कोई किसा माधान ओ, ठोपे आई मुस्तेकान ओ, सोचे गर कुछ काज बता दूं शैतानी से ध्यान हटा दूं करेंगे जब पूरा दिन काम ना लेंगे तब हट से काम ओ, रिशिवर ने तब काज बताया इसी काज से ध्यान बताया रंच लिखन का देना का रिशिवर बोले देना जाज ओ, वेद व्यास जी बोलते जाते गणपती सुनके लिखते जाते कारज चरता था अगती मान गणपती जी को मिलता ज्यान ओ, ग्रंथ लिखन का काज था ऐसा शैतानी का समय न मिलता लिखनी में ही रहता ज्यान गणपती हो गई तब गुलवार ओ, एक दिवस जब लिखते जाते रचना में वो ध्यान लगाते वी दिव्यास को भाया ठाका रचना का करीका अज महार ओ, एक दिवस पल एसा आया रचना रुके वड़ा मन घब राया तूटी कलंग हुआ ऐसा काम गणपती सूचे क्या हो निदा ओ, सैसा ही तब दात है तोड़ा लिखने की गति को फिर जोड़ा लिखे दंत से रचना महार महा भारत का लिखने का ओ, वेद व्यास जब सार को जाना आशिश देना दिया सम्माना एक दंता तब देनाना वेद व्यास कही तुम हो महार ओ, ऐसे गणपती आज्याकारी लेखन की ना बात बिगाडी गजदायक ऐसी गुणवान शिव गुरा की है संता ओ, एक दंता के नाम को पाया ओ, एक दंता के नाम को पाया बढ़ाया नाम भी पाया पाया ने घ्यान रचना लिखन का की धाका ओ, गणपती जी की ये कथा सुनाई जन जन को जो है सुखदाई वीखन बिना शक का गुणे गात जिस में छुपा है मुख्ती का धां ओ, यश्वै भाव सुख देने वाले बापा मेरे हैं प्रति पाले गुथी फल का भी देती दान चरणों में सब करी है प्रणा ओ, कणपती लीला महिमा गालो जीवन अपना सफल बनालो ओ, जाएंगे पूरण का जपती जाओ गणपती ना विग्ण विनाशक गणपती जी की तुमको कथा सुनाते हैं प्रतम पूझ गणपती बपा को हम सब शीश जुकाते हैं गणपती जी महराज करते सब के पूरण का ज़ गणपती जी महराज करते सब के पूरण का ज़ प्रतम पूझ श्री गणपती जी का प्रतम ध्यान लगाऊं संग में गौरी और शारदा शिवशंकर को मनाऊं मैं रिद्धी सिद्धी के दाता गणपती महराज कहाते हैं प्रतम पूझ गणपती बपा को हम सब शीश जुकाते हैं गणपती जी महराज करते सब के पूरण का ज़ एक बार जब शिवशंकर जी अमरनाथ में चले गए बहुत दिनों तक वो कहलाश पे लोट के वापस ना आए अमरनाथ की गुफा में भोले तप में ध्यान लगाते हैं प्रतम पूझ गणपती बपा को हम सब शीश जुकाते हैं गणपती जी महराज करते सब के पूरण का ज़ गणपती जी महराज करते सब के पूरण का ज़ रही एकली माता गोरा बिन शंकर मन लगे नहीं बिन शिव जी के माता गोरा छोड के लाश को जाए नहीं जयार विजया सक्खिया दो गोरा मा की बताते हैं प्रतम पूझ गणपती बपा को हम सब शीश जुकाते हैं गणपती जी महराज करते सब के पूरण का ज़ एक दिन जब माता गोरा का मन कुछ ज्यादा खुलाया अपने तन पर खल दी काउब टन मा गोरा ने लिपटाया माता के मन में भकतों फिर कई विचार उम हाते हैं प्रथम पूझ गणपती बपा को हम सब शीश जुकाते हैं गणपती जी महराज करते सब के पूरण का ज़ किया विचार मा पारवती ने उबटन तन से उतार लिया उबटन तन से उतार लिया उस उबटन से मा शक्ती ने एक पुतला तैयार किया फिर पुतले में मा गौरा के शक्ती प्राण समाते हैं प्रतम पुझी गणपती बखपा को हम सब शीश जुकाते हैं गणपती जी महराज करते सब के पूरण का ज ऐसा सुन्दर रूप था दुभुत तीनों लोकों से न्यारा उस बालक का रूप अनोखा मन मोहक मन का प्यारा पाकर के एक पुत्र अनोखा मा के प्राण खिल जाते हैं प्रतम पूझ गणपती बखपा को हम सब शीश जुकाते हैं गणपती जी महराज करते सब के पूरण का ज गणपती जी महराज करते सब के पूरण का ज नाम रखा बालक का विनायक मंगल दायक दुख हरता गौरिलाल और सुमुख कहाए कपिल शुभम सुख करता मंगल मुर्ती मूशक वाहन ओंकार कहलाते हैं गणपती जी महराज करते सब के पूरण का ज पाकर के मां अपने पूत्र को बहुत घनी हरशाई थी बुत्र के संग में समय गुजरता बेहद लाड लडाई थी ज्यान लगा के सुनते जाना आगे कथा सुनाते हैं प्रथम पूझी गणपती बपा को हम सब सीश जुकाते हैं गणपती जी महराज करते सब के पूरण का ज गणपती जी महराज करते सब के पूरण का ज करने कुस्नानिक दिनमा गौरां कैलाश के भीतर थी द्वार पाल बना दिये बिना यक कोईया आ जाए नहीं बाहर द्वार पे खड़े बिना यक माग्या वो पाते हैं गणपती जी महराज करते सब के पूरण का ज आ गए महादेव तब ही और अंदर जाना चाहा था महादेव को गणपती जी ने अंदर जाने से रोक दिया गणपती जी कोशिव शंकर पहचान न विलकुल पाते हैं प्रतम पूझ गणपती बपा को हम सब शीश जुकाते हैं गणपती जी महराज करते सब के पूरण का ज गणपती जी महराज करते सब के पूरण का ज शिव ने कहा मैं महादेव हूँ पारवती का पती हूँ मैं बोले गणपती मैं ना जानू पारवती का पुत्रु हूँ मैं महादेव को गणपती जी ना अंदर जाने देते हैं प्रतम पुझी गणपती बखपा को हम सब शीश जुकाते हैं गणपती जी महराज करते सब के पूरण का ज महादेव ने समझाये पर गणपती बिलकुल ना माने है आदेश मुझे माता का इससे अलग न कुछ जाने समझाने को गणपती को फिर और देवता आते हैं प्रतम पुझी गणपती बखपा को हम सब शीश जुकाते हैं गणपती जी महराज करते सब के पूरण का ज गणपती जी महराज करते सब के पूरण का ज गणपती को फिर सभी देवता तरह तरह से समझाएं गणपती जी ने एक नमानी रोधु में नंदी गण आये गणपती जी से नंदी गण फिर युद करने लग जाते हैं गणपती जी महराज करते सब के पूरण का ज युद्ध भयंकर छिड़ गया फिल तो गणपती से सब हार गए नंदी गण सभी हुवे पराजित देव तभी थक हार गए क्रोधित हो कर महादेव अपना त्रिशूल उठाते हैं प्रधम पुझी गणपती वगपा को हम सब शीश जुकाते हैं गणपती जी महराज करते सब के पूरण काज शिवने फिल त्रिशूल उठाकर गणपती उपर चला दियां शिव शंकर ने क्रोध में आकर गड़पति का सर काट दिया देख भयंकर द्रिश सभी फिर देव तभी घबराते हैं प्रतम पूझ गणपति बपा को हम सब शीश जुकाते हैं गणपति जी महराज करते सब के पूरण काज मा गोरां को पता चला जब दोड के बाहर वो आई देखी लाल की लाश पड़ी हुई गईया जैसे डख राएं रूप लिया विक्राल बनाये देख सभी डर जाते हैं प्रतम पूझ गणपति बपा को हम सब शीश जुकाते हैं गणपति जी महराज करते सब के पूरण काज गणपति जी महराज करते सब के पूरण काज क्रोध में आकर बोली भवानी किसने ये ऐसा हाल किया महकाली के रूप में आके सब देवों से सवाल किया देख रूप महकाली का कोई कुछ भी न कह पाते हैं प्रतम पूझ गणपति बपा को हम सब शीश जुकाते हैं गणपति जी महराज करते सब के पूरण काज महादेव ने पारिवती को रेम से सब कुछ समझाया जो जो धटना क्रम था सारा मागारा को बतलाया शिवशंकर मागारा का फिर क्रोध शांत करवाते हैं प्रतम पुझ गणपति बपा को हम सब शीश जुकाते हैं गणपति जी महराज करते सब के पूरण काज रण्पतिजी महराज करते सबके पूरणाज कैसे हो अब पुत्र ये जीरित कोई उपचार बताए ना कोई उपचार बताए ना जिसको खुद शिव शंभू मारे कोई बचा उसे पाए ना कोई बचा उसे पाए ना बिर्शंकर सब देवताव को एक उपाए बताते हैं प्रत्म पुझ गणपतिवप्पा को हम सब शीश जुकाते हैं गणपतिजी महराज करते सब के पूरण काज जिस बालक की माँ अपने बच्चे से विपरित बैठी हो उस बालक का सर ले आओ तभी गणपतिजी जीवित हो सभी देवता ऐसा बालक ढूंडने को फिर जाते हैं प्रत्म पुझ गणपतिवप्पा को हम सब शीश जुकाते हैं गणपतिजी महराज करते सब के पूरण काज गणपतिजी महराज करते सब के पूरण काज श्री नरायन पहुचेवन में एक हथीनी को देखा था उसका बच्चा अपनी मा के पीठ के पीछे बैठा था पीठ के पीछे बैठा था उस गजबच्चे के सर को फिर काट के विश्णू लाते हैं प्रत्म पुझ गणपतिजी महराज करते सब के पूरण काज प्रत्म पतिजी महराज करते सब के पूरण काज हाथी के बच्चे के शीशि को बिनायक धड़ से लगाया था प्राण मंत्र से प्राण पूक कर उत्र जीवित करवाया था गज के शीश से बने का जानन लंबो दर कहलाते हैं प्रत्म पूझ गणपतिवप्पा को हम सब शीशि जुकाते हैं गणपतिजी महराज करते सब के पूरण काज गणपतिजी महराज करते सब के पूरण काज दे दिया एक वरतान शंभूने रत में पूझा जाएगा सारे जग के विग्न हरेगा विग्न हरण कहलाएगा तब से ही हर कारज में ये प्रथम पूझे जाते हैं प्रथम पूझ गणपतिजी महराज करते सब के पूरण काज रिद्धि से दी शुग और लाभू साथ में सदा विराज रहें मो तक भोग लगे गणपति को और मुशक पर साज रहें उनके कारज रास करें जो प्रथमें इने मनाते हैं प्रथम पूझ गणपतिबपा को हम सब शीश जुकाते हैं गणपतिजी महराज करते सब के पूरण काज गणपतिजी महराज करते सब के पूरण काज जो भी गणपति पूझे वो धन दान्य वैभब पाएं दान्य वैभब पाएं लोकेश प्रजापति मोक्ष मिलें गणपति दिल में जो बस जाएं गणपति दिल में जो बस जाएं ज्यान का जानन का करके सब भक्त भी महिमा गाते हैं प्रथम कुझ गणपति बपा को हम सब शीश जुकाते हैं गणपति जी महराज करते सब के पूरण का आज गणपति जी की सुनो कहानी संतों भुनियों नी हैं बगानी देवों की प्रभु देव कहाते हैं शीव के सुत गौरा के प्यारी सब देवन के राज दुलारी सकर लोक में होता बंदरी जन्जन करता है अधिनंदर शीव के लाडले लान की महिमा बड़ी महान हष्ट बिना यक दीव मेरे करती हैं कल्यान प्रथ में पूजन निका होता सकल जगत है शीष नवाता निखने शुर का रज को बनाते हैं कल्पती नाम को जग है ध्लाता शीव ने ने वरदान दिया है ऐसा ही शुब काम किया है प्रथ में मंदन होगा तुम्हारा बाद में होगा काय जिसारा गौरा शीव के प्यारे है लीला वड़ी महार आग्या बिरान आ दिव की होग न पूरन काम स्वर्ण मुखट मस्तक पे भाता मुख मंधल पे तेज सहाता गज मुख देवा सुन्ड विशाला अश्च से धिनाव निधि देते हैं बबबा खुशे से भर देते हैं ग्यान ध्यान के ही दाता दीन जनू के भाग्य विधाता विश्व बिनायक हे दाता लंबो दर महारा कथा सुनाओ अपकी देवा रखना लाज ग्रन्थोनी हमको है बताया गौरा मैल सेनी बनाया राक्षक बन कर द्वार पे बैठें अंगर आने से ये रोकें एक दिवस तब शिव जी आए बालक को बैठा थे बाएं पूछ रही क्या नाम तुम्हारा क्यों रोका है तुमने द्वारा गणपती नीवत लाई दिया बैठाया मोहिमात अंदर आई ना कोई समझाई ये बात तब शिव जी को ग्रोध थाया हाथों में तिर शूल उठाया अपने सुत के शीष को काटा गोरा ने तब रुधन बचाया ये क्या तुमने नाथ किया है अपने सुत को मार दिया है कैसे भी हो इसे जिलाओ नहीं तुम मुझ को मार किराओ गोरा के उतपात से काच की आए जाए गनपति जी की ग्रिवा पे हाथी मुख था लगाय गोरा तब भी रुधन मचाती रोरो के पीटी वो जाती कैसा रूप बनाया तुमने शिव ने गोरा को समझाया तब ही ये वरदान भी पाया सबसे पहले पूजन होगा तब सी ही गनपति पूजा सबसे पहले होई देवों की ये देव है दो जानाई कोई उमर देव की बढ़ती जाए शेक्षा पाने गुर कुल जाए उनकी रूप को जो भी देखे केसा बालक मन में सूचे लेकिन ग्यान उन्हों ने पाया नहीं जरूरी कैसी काया खान गोडों की देव काये सकने जगती निशीश दवाये गनपति जी के ग्यान का कोई नसानी काहाई विघनों को हरेनी वाले सब के बात बनाए बात जो आई वधुढूंधन की सब को कमी बस ये ही खलती गज मुख कायाती वेशाला इस कारण कही बात न बनती मुश्किले ही वढ़ती जाती गोरा मा को समझना थी कैसे बोलो ब्या ये होगा इस रस्ते का थाह क्या होगा बात विवाह की नहीं बनी कैसी थी ये बात शिव गोरा के दिल को भी लगती सिंसिगार गणपति ने तब ध्यान लगाया रस्ता विवाह का नाजब पाया सोची मन में ध्यान लगाओं बन को छोड़ों तक पकुपाओं इस कारण वेहबन में आई व्रेक्ष तलेक बैठे जाई ध्यान मागन होकर वो बैठे है मन को भाई जोगी जैसे कठिन तपस्या साधी थी किया था ऐसा ध्यान शती बढ़िया पार मिली हो गए पूरन का एक दिवस जब ध्यान को आए बैठे समाधी तो लगाए देवी तुलसी वहाँ पे आए मुहित उन पे होने लगी वो ग्यात नहीं था ये गनपत को एक टक उनको देखे जाती वानों प्रिश्णा बढ़ती जाती तुलसी मन में सोच रही ऐसा हो वेका गनपत जी का वरण करूं का रज हो ये महाँ ध्यान की तंद्रा गनपती खोली देवी तुलसी उन से बोनी वरण करूंगी मैं तो तुम्हारा गनपत जी ने उन्हीं समझाया व्याह का प्रस्ता है ठोकराया चयन किसी भी वरका कर लो मैं हूँ योगी बात समझाया तुलसी की आग्राह को गनपत देठो कराया उन्हीं रिज्छानी का कारच धूमिल सब ओजाया तुलसी ने तब श्राप दिया है ठोकरा के मुझे पाप किया है ब्याह बड़ी मुश्किल से होगा गनपती ने तब बात विचारी बात वरन की तजदी सारी फिर से उन्होने ध्याने लगाया ये भी तुलसी को विसराया तुलसी की इस श्राप से बढ़ने लगा बिलं लेकिन गनपती ध्याने से इतना हुआ वलं तब ब्रह्माने बात विचारी रेधी से धी सुता थी प्यारी छिवसी उन्होने बात चलाई पूरा शिव को अतिमन भाई दो पोत्री तब उनसे व्याही अर धांगे नी वो ही कहलाई गनपती निके गुरु विकाहाई वरन हुआ विघनेश्वर का बन गए सारे काज पूत सब बेला गई छेडा खुशी का साज शुभ और लाभ से सुत थे पाए बीर थीर बलवान का हाए शिव का बढ़ता सब परिवारा प्रीत प्रीत का है विष्पारा अनधान यश सुख दिरिवाली भक्त जनों की है प्रतिवाली सारा जग नित बंदन गाता शिव परिवाली से ऐसा नवादा प्रीत का संजोग है शिव गोजा परिवाद सारी जग में गुझती जिसकी जैजैका मास चतुरती जब भी आवे गनपती पूजन भात करावे मूसी की असवारी प्यारी निवा मुदक भोग लगाओ बिघनेश्वर की महिमागाओ चुब है दिवस बुधवार का हावे सकल लोक में होता है गनपती का मनुहार भग तो बोलो प्रेम सीन की जैजैकार श्री गनपती की गथा सुनाई महिमाँ सबको है बतलाई जन्व गथा की ज्यान को पाये महिमाँ गनपती की उपकारी भव से सबको तारने वाली जो बिघनेश्वर ध्यान लगाता भगतों पूजन खुशिया पाता अश्ट बिनायक देव मेरे करती सदकल्या गनपत पूजने सी होते भगतों पूरन काम झाल